आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। राज्य विधानसभा में आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की ओर से पेश किए गए विश्वास मत प्रस्ताव को सर्वसम्मति से स्वीकृति प्रदान की गई। इसके साथ ही एक दिन पुरानी शिवराज सरकार ने सदन में बहुमत साबित कर दिया। श्री चौहान ने विशेष सत्र के पहले दिन सदन की कार्यवाही प्रारंभ होने के बाद विश्वास मत पेश किया, जिसे आसंदी पर आसीन सभापति जगदीश देवड़ा ने पारित कराने के लिए मतदान की औपचारिकता कराई। सदन में मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस का एक भी सदस्य मौजूद नहीं था। इस दौरान हुए मतदान में विश्वास मत को ध्वनि मत के जरिए सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया। इसके पहले श्री चौहान ने अपने संबोधन में कहा कि राज्यपाल ने सरकार को पंद्रह दिनों के अंदर सदन में बहुमत साबित करने के लिए कहा था, इसलिए वे विश्वास मत पेश कर रहे हैं। साथ ही श्री चौहान ने कहा कि उनकी सरकार की सबसे पहली प्राथमिकता मौजूदा हालातों में कोरोना वायरस के प्रकोप को रोकना है। इस दिशा में कल उन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद ही आवश्यक कदम उठाना प्रारंभ कर दिए हैं। सभापति श्री देवड़ा ने विश्वास मत प्रस्ताव पारित होने के बाद सदन की कार्यवाही 27 मार्च सुबह 11 बजे तक के लिए स्थगित कर दी। कोरोना वायरस के संक्रमण के बीच कल से शुरू हो रहे नवरात्र पर्व के मद्देनजर केंद्र सरकार ने इसे कम प्रमुखता देने के साथ ही राज्य सरकारों को विशेष एहतियात बरतने के निर्देश दिए हैं। इस बीच देश में कोरोना वायरस के कारण अब तक दस लोगों की मौत हो गई है, जबकि इससे संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर पांच सौ बासठ हो गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आइसोलेशन के उल्लंघन को लेकर राज्य सरकारों को कानूनी कार्रवाई किए जाने के निर्देश दिए हैं। उधर विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए भारत के प्रयासों की सराहना की है। कोरोना वायरस से दुनिया भर में मौत का आंकड़ा सोलह हजार पांच सौ दस तक पहुंच गया है, जबकि प्रभावितों की संख्या तीन लाख अठहत्तर हजार हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज रात आठ बजे देश को संबोधित करेंगे। एक ट्वीट में उन्होंने कहा है कि वे कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन के संक्रमण और उससे बचाव के लिए सरकार द्वारा किए जा रहे उपायों की जानकारी देंगे। प्रदेश में कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए आज से भोपाल और जबलपुर में कर्फ्यू लगा दिया गया है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार राज्य में अभी तक इस बीमारी से पीड़ित मरीजों की संख्या सात हो गई है। जबलपुर से हमारी संवाददाता ने बताया है कि कल एक और संक्रमित व्यक्ति की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लोगों से अपील की है कि वे घरों में ही रहें और प्रशासन द्वारा दिए जा रहे निर्देशों का पालन करें।
हमें इसका मुकाबला करना है, इससे लड़ना है और लड़के इसको हराना है। और कोरोना का हराने का सबसे प्रभावी उपाय है अपने घरों में रहना, लोगों के संपर्क में ना आना। ये संपर्क की कड़ियाँ हमको तोड़नी पड़ेगी, क्योंकि घर के बाहर अगर हम निकले और किसी कोरोना कैरियर के संपर्क में आ गए तो वो हमें भी अपना ग्रास बना लेगा। इसलिए मेरी विनम्र अपील है, मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। मध्य प्रदेश की साढ़े सात करोड़ जनता मेरे लिए भगवान है। और कोई तकलीफ आती है तो वन जी वन जीरो फोर और वन एट वन, एक सौ चार और एक सौ इक्यासी, ये टोल फ्री नंबर है आपके लिए। हम आपकी सहायता के लिए तत्पर रहेंगे।
उधर सरकार ने स्मार्ट सिटी हॉस्पिटल को कोरोना वायरस के मरीजों के इलाज के लिए विशेष अस्पताल घोषित कर दिया है। भोपाल शहर काजी मुश्ताक अली नदवी ने मुस्लिम समुदाय के लोगों से अपील की है कि वे मस्जिदों में नमाज पढ़ने के बजाय घर पर ही इबादत करें।
मस्जिदों में अजान हो, माइक से अजान दे दी जाए जी। और जो लोग मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ लें मस्जिद में, बाकी जो लोग हैं जो अपने अपने घरों में नमाज पढ़ें, दुआओं का एहतमाम करें और पड़ोसियों का ख्याल करें जो गरीब हैं उनकी जरूरियात का ख्याल करें, ये भी कहा है। उनकी तरफ से जो अहकामात हो रहे हैं उसका पालन किया जाए, उसको पूरा पालन कीजिए।
पन्ना विधायक विजेन्द्र प्रताप सिंह ने आपदा राहत कोष में एक माह का वेतन देने की घोषणा की है। उन्होंने आज इस राशि का चेक भोपाल में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को सौंप दिया है। अशोकनगर में लॉकडाउन के दौरान लोगों को आठ बजे से दोपहर एक बजे तक आवश्यक सामग्री खरीदने के लिए छूट दी गई थी। वहीं सतना में जिला प्रशासन के अधिकारियों ने विभिन्न अस्पतालों का निरीक्षण कर वहां की स्वास्थ्य सुविधाओं का जायजा लिया। अनूपपुर में दवाई की दुकानों तथा अन्य अनिवार्य सेवाएँ वाले स्थानों पर ग्राहकों के बीच एक मीटर की दूरी बनाए रखने के लिए मार्किंग की जा रही है। गुना में कलेक्टर ने लोगों से घरों में रहने की अपील की है ताकि संक्रमण को रोका जा सके।
गुना जिले में कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए जिला प्रशासन द्वारा काफी सतर्कता बरती जा रही है। जिले में 25 मार्च तक धारा 144 प्रभावशील है। वहीं जिला कलेक्टर श्री एस विश्वनाथन द्वारा भी लोगों से आवश्यक सावधानियाँ बरतने की अपील की गई है।
सब लोग को हमारा अनुरोध है कि कोई भी भीड़ भाड़ जगह, मार्केट प्लेस हो या रिलीजियस प्लेस हो, अभी कुछ दिन के लिए आप लोग इसको अवॉइड करने का ज़रूरी है। अभी प्रोटेक्शन और प्रिकॉशन का टाइम है।
जिला प्रशासन द्वारा कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए कई आदेश जारी किए जा रहे हैं। प्रादेशिक समाचार के लिए गुना जिले से रोहित गोस्वामी।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। राज्य सरकार ने आज भारतीय प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठ अधिकारी इकबाल सिंह बैंस को नया मुख्य सचिव नियुक्त किया है। प्रदेश में समर्थन मूल्य पर गेहूँ उपार्जन एक अप्रैल से शुरू किया जाएगा। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए शाम सात बजकर दस मिनट पर। नमस्कार।